नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का एग्जाम अचीवमेंट में, जिसका कि नया नाम है अब शिक्षा प्रवाह। ऐसी शिक्षा जिसका प्रवाह लगातार बहता रहे, बढ़ता रहे और पहुंचाए आप सभी को, हम सभी को हमारी मंजिल तक। तो दोस्तों, शिक्षा प्रवाह की इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं पेंटिंग सब्जेक्ट को। ये वीडियो होने वाला है क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में भारतीय कलाकारों का योगदान। ये पेंटिंग का चैप्टर नंबर एट है और इस चैप्टर से सभी क्वेश्चन आंसर्स को हम यहाँ पर पढ़ेंगे, समझेंगे और देखेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है, स्वतंत्रता के लिए किए जा रहे आंदोलन में किन कलाकारों ने सहयोग किया था और किस प्रकार किया था? तो सबसे पहले थे जिन्होंने आ, आ, सहयोग किया था बंकिम चंद्र चटर्जी। ये एक उपन्यासकार थे। इन्होंने एक बांग्ला उपन्यास लिखा था जिसका नाम है आनंद मठ। आनंद मठ में उन्होंने एक गीत लिखा था, गीत का नाम है वंदे मातरम। वंदे मातरम जो कि हमारा अब राष्ट्रीय गीत कहा जाता है। और वंदे मातरम जब इन्होंने आनंद मठ में लिखा था तो उस वक्त हर किसी व्यक्ति के मुंह पर सिर्फ वंदे मातरम गीत था, जिसने भारतीय जन मानस के मन में और क्रांतिकारियों के मन में नई जोश और चेतना को भर दिया था और वो आज़ादी की लड़ाई में दोबारा से कूद पड़े थे। दूसरा था गगनेंद्रनाथ टैगोर। तो गगनेंद्रनाथ टैगोर और उनके साथी कलाकारों ने 1907, दोस्तों ये 1960 गलत है यहाँ पर, ये होगा 1907। 1907 ईस्वी में Indian society of oriental art नामक संस्था की स्थापना की थी। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य था कि मॉडल रिव्यू प्रवासी नामक पत्रिकाओं में कला क्षेत्र के नए प्रतिमानों को प्रकाशित करवाना, यानी कि जो नए चित्र उन दिनों यहाँ पर बन रहे थे उन चित्रों से भारतीय जनता के साथ साथ विदेशी जनता को भी परिचय करवाना। तीसरा है दोस्तों, अवनींद्रनाथ टैगोर ने चित्र बनाए थे भारत माता और ऊपरी हवा के सिद्ध लोग। तो दोस्तों इन चित्रों से भी भारत में देशभक्ति की भावना लोगों के मन में जगी थी। चौथा है 1919 में हुआ जलियांवाला बाग नर नरसंहार। तो दोस्तों इसके बारे में आप सभी ने आपसे पहले पढ़ा होगा, हिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो ये वाला जो नरसंहार हुआ था उस पर गगनेंद्रनाथ टैगोर ने एक चित्र बनाया था और चित्र का नाम था पंजाब में शांति घोषित। इस चित्र ने भी भारतीयों के मन में अंग्रेजों के प्रति घृणा को बहुत अधिक प्रबल कर दिया था। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, Indian society of oriental art की स्थापना क्यों की गई थी? तो Indian society of oriental art की स्थापना 1907 में की गई थी।
गगन, देखिए दोस्तों, अभी ये बिल्कुल सही यहाँ पर 1907 लिखा हुआ है, ऊपर 1960 है, उधर मैंने कट भी किया है, तो आप ध्यान रखिएगा 1907 में गगेंद्र नाथ और उनके साथी कलाकारों ने Indian society of oriental art की स्थापना की थी। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य वही था, मॉडर्न रिव्यू और प्रवासी नामक पत्रिकाओं में कला क्षेत्र के नए प्रतिमानों को प्रकाशित करवाना। इस संस्था में मुद्रण की नई तकनीक सीखने के लिए कुछ जिज्ञासु कलाकारों को प्रशिक्षण हेतु यानी सीखने हेतु इंग्लैंड और जापान भेजा जाता था, जहां से वो छपाई की नई विधियों को सीख करके आते थे। छपाई की नई विधियों से मतलब है यहाँ पे छापा कला, ठीक है दोस्तों। तो आ, फिर उस क्योंकि उन दिनों क्या होता था कि छापा चित्रों की मांग बहुत ज़्यादा थी, तो इस कारण कलाकारों को भेजा जाता था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन है, भारत माता नामक चित्र किन किन चित्रकारों ने बनाए थे तथा उनमें क्या प्रदर्शित किया गया था? तो भारत माता चित्र का निर्माण निम्न चित्रकारों के द्वारा किया गया। तो सबसे पहले तो अवनींद्रनाथ टैगोर हैं जिन्होंने भारत माता चित्र बनाया। दोस्तों इनका जो ये भारत माता चित्र है वो इन्होंने वॉश पद्धति में बनाया है और भारत माता के रूप में एक महिला को इन्होंने इस चित्र में चित्रित किया है और यह अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रमुख चित्रों में से एक है। सेकंड भारत माता चित्र जो है वो श्री पूर्ण घोष ने बनाया है और द्विजेंद्र लाल राय के गीत पर बनाया है और इसके अंदर उन्होंने एक सुंदर तेजस्वी महिला को लाल किनारे वाली नीली साड़ी पहने हुए समुद्र से निकलते हुए या समुद्र के पानी से ऊपर उठते हुए दिखाया है। महिला ने हाथ में पके हुए धान की बालियां पकड़ी हुई हैं। सिर पर बर्फ से ढका हिमालय हीरे जड़ित मुकुट के समान दिखाई देता है और गले में मोतियों का हार झूलता दिखाई पड़ता है। तीसरा चित्र जो दोस्तों बनाया था वो अमृता शेरगिल ने बनाया था और इन्होंने इस चित्र को यथार्थता यानी कि जो रियलिटी थी उस पर आधारित बनाया था। तो इस चित्र में एक वृद्ध महिला को सफ़ेद साड़ी पहने हुए अपनी गोद में एक नन्हा बालक लेते हुए उन्होंने चित्रित किया है। महिला की साड़ी पुरानी और फटी हुई है, जिसके पास में खड़ी एक बालिका, जिसको पास में खड़ी एक बालिका ने पकड़ा हुआ है। तो यहाँ पे जिसको पकड़ा हुआ से मतलब है बच्चे की साड़ी को पकड़ा हुआ है, भारत माता की साड़ी को पकड़ा हुआ है एक छोटी बच्ची ने जो कि खड़ी है। और महिला के चेहरे पर आ, महिला के चेहरे पर कष्ट व वेदना के चिन्ह दिखाई पड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, हिंदू मुस्लिम एकता को ब्रिटिश शासकों द्वारा कैसे भंग किया गया और इसके क्या दूरगामी परिणाम हुए? तो 1905 ईस्वी में हिंदू मुस्लिम एकता को भंग करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, बंगाल विभाजन कर दिया, जिसका परिणाम ये हुआ कि बंगाल ही नहीं बल्कि पूरे भारत में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध आंदोलन होने लगे, प्रतिक्रियाएं होने लगी। सभी भारतवासियों के द्वारा स्वतंत्रता की मांग की जाने लगी। लोगों ने अपने स्तर पर अलग-अलग तरीके से गुस्से को अभिव्यक्त करना शुरू कर दिया। ऐसे में बंगाल के कुछ प्रतिष्ठित चित्रकारों में कला प्रेमियों ने 1900, देखो दोस्तों यहाँ पे वापस से 1960 है तो ये चीज़ गलत है, ये 1907 ना हो करके, 1960 ना हो करके 1907 है, है ना। और 1907 अगर मैं लिख पाई तो मैं ज़रूर लिखूंगी, यस 1907। तो 1907 ईस्वी में Indian society of oriental art नामक संस्था की स्थापना की, जिसका प्रमुख उद्देश्य मॉडल रिव्यू और प्रवासी नामक पत्रिकाओं में कला क्षेत्र के नए प्रतिमान को स्थापित करना था। इस संस्था में मुद्रण की नई तकनीक सीखने के लिए कुछ जिज्ञासु कलाकारों को प्रशिक्षण हेतु इंग्लैंड में, इंग्लैंड से इंग्लैंड में और जापान में भेजा गया। छपाई की नई विधियों से उन लोकप्रिय चित्रों को बेहतर ढंग से ज़्यादा संख्या में छापा गया, जिसकी हर जगह मांग थी, और उसको यूरोप में भी भेजा गया। किसको यूरोप में भेजा गया? जो चित्रों को हमने छपवाया, कहाँ पे? मॉडर्न रिव्यू और प्रवासी नामक पत्रिका में। उन चित्रों को, यानी कि इन पत्रिकाओं में छपे हुए हमारे चित्रों को यूरोप भेजा गया, जिससे कि वहाँ के लोग भी भारतीय कला की गरिमा से परिचित हो सकें। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बंकिम चंद्र चटर्जी को किस कारण पहचान मिली? तो बंकिम चंद्र चटर्जी को उनके गीत वंदे मातरम से पहचान मिली और ये गीत उन्होंने अपने उपन्यास आनंद मठ में लिखा था। आनंद मठ बंगला भाषा में लिखा एक उपन्यास है। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित वंदे मातरम गीत ने सभी देशवासियों व क्रांतिकारियों में जोश और नई चेतना का संचार कर दिया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय कलाकारों के सहयोग को राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दृष्टिकोण से आंकलन कीजिए। इसका आंसर होगा फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में सभी देशवासी शामिल थे। कुछ राजनीति में शामिल होकर स्वतंत्रता की मांग कर रहे थे तो कुछ आंदोलन में सत्याग्रह के माध्यम से स्वतंत्रता की मांग कर रहे थे। किसके समक्ष? ब्रिटिश सरकार के समक्ष। ऐसे में भारतीय कलाकारों ने भी राष्ट्र स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत के जनमानस तक, आम जनता तक देशभक्ति की भावना को पहुंचाने का काम ही चित्रकारों का, कलाकारों का और लेखकों का था, जो कि उन्होंने किया। अगर हम उदाहरण के लिए देखें तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने जो गीत लिखा था वंदे मातरम, उन्होंने सभी क्रांतिकारियों के मन में, जनमानस के मन में जोश व चेतना का संचार किया, जिससे कि वो आ, बहुत आ, आ, स्वतंत्रता प्राप्ति के आंदोलन में जी जान से लग गए। इसी तरह अवनींद्रनाथ टैगोर द्वारा उनका जो चित्र थे भारत माता और ऊपरी हवा के सिद्ध लोग ने भी भारतवासियों के मन में देशभक्ति की भावना को प्रज्वलित कर दिया। इसी तरह श्री पूर्ण घोष ने जो भारत माता का चित्र बनाया था, उस चित्र की भी लोगों ने अपने मन में जगह बना ली। और अमृता शेरगिल ने अपने चित्र भारत माता को जिस हाल में दिखाया, उसे देखकर भी भारतीय लोगों के मन में स्वतंत्रता की मांग और तेज हो गई। चित्रकार नंदलाल बोस ने जिस तरह कांग्रेस अधिवेशन में ग्रामीण दृश्यों से हरिपुरा पांडाल को सजाया, उससे भी भारत को स्वतंत्र कराने का संदेश जनमानस तक पहुंचा। एक तरह से कहा जा सकता है कि भारत, स्वतंत्र भारत की मांग को जनमानस तक पहुंचाने का काम भारतीय कलाकारों ने किया। क्वेश्चन नंबर सेवन है फ्रेंड्स, भारतीय किसान नामक कृति की ख्याति का कारण बताइए। तो इसका आंसर होगा, भारतीय किसान चित्र नंदलाल बोस द्वारा चित्रित है। नंदलाल बोस अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य थे। अवनींद्रनाथ के बाद शांति निकेतन कला भवन के प्राचार्य के रूप में नंदलाल बोस ने काम किया और बंगाल शैली को आगे बढ़ाया। ये चित्र कांग्रेस अधिवेशन, यह चित्र से मतलब है भारतीय कृषक, जिस चित्र के बारे में हम बात कर रहे हैं, ये वाला जो चित्र है कांग्रेस अधिवेशन के हरिपुरा पांडाल में नंदलाल बोस द्वारा बनाया गया था। ये चित्र वॉश और टेम्परा पद्धति में बनाया गया है। भारतीय कृषक हरिपुरा पंडाल में बनाए गए चित्र समूह में से एक छोटा सा दृश्य है, जिसके अंदर एक किसान को धोती कुर्ता पहने हुए हल की मदद से दो बैलों के माध्यम से खेती करते हुए दिखाया गया है। चित्र के सुंदर अंकन के साथ साथ इस चित्र के माध्यम से जिस प्रकार चित्रकार ने भारतीय किसानों को, भारतीय परंपरा एवं संस्कृति को, भारत के आर्थिक ढांचे को दिखाने का प्रयास किया है, वह इस चित्र की ख्याति का मूल कारण है। कांग्रेस अधिवेशन में बने इस चित्र को देखकर भारतीय किसानों को लगा कि कांग्रेस ही एक ऐसी राजनीतिक पार्टी है जो ब्रिटिश सरकार से लोहा ले सकती है और उनकी मांगों को पूरा करा सकती है। भारत की जनता व भारतीय किसानों ने इस चित्र के साथ खुद को जोड़ा और स्वतंत्रता आंदोलन में अपनी भागीदारी दी। तो दोस्तों, ये था आपका chapter 08, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में भारतीय कलाकारों का योगदान। दोस्तों, इसमें हमने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ लिया है, कवर कर लिया है। आशा करती हूँ आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। दोस्तों, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और बने रहें, क्या नाम है, शिक्षा प्रवाह के साथ। अभी हमारे चैनल का नया नाम शिक्षा प्रवाह है।